सलमान खान की काफी ज्यादा फैन फॉलोइंग है और फैन्स उनकी फिल्म का बेसबरी से इंतिजार करते हैं। इस बार भी यही हुआ और फिल्म राधे योर मोस्ट वॉंटेड भाई के रिलीज होते ही फैन्स ने प्यार बरसाना शुरू कर दिया। भाईजान के फैन्स ने फिल्म को लेकर उनके फैन्स की दिवानगी को इस तरह से समझा जा सकता है कि राधे योर मोस्ट वॉंटेड भाई के रिलीज के कुछी देर बाद OTT प्लैटफॉर्म जी फाइव का सर्वर क्रेश हो गया। हाला कि उसे बाद में सही कर लिया गया था। फिल्म को सिर्फ ज 40,000,000 व्यूज मिले हैं हाला कि अन्य प्लैटफॉर्म का आंकड़ा अभी सामने नहीं आया है। बताया जाता है कि Z5 ने सभी रिकॉर्ड तोड़ दिये फिल्म के रिलीज के पहले दिन रात 9 बजे एप पर जो ट्रैफिक था वो लॉंच के समय से भी ज्यादा था। फिल् सलमान खान की फिल्म के साथ ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि उनकी फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर धमाका किया हो और IMDb की रेटिंग के मामले में पीछे रह गई हो। इससे पहले भी उनकी कई फिल्मों ने बंपर कमाई की है लेकिन IMDb पर फ्लॉप साबित हुई है। रा इसे 5.9 रेटिंग ही मिल पाई थी। साल 2018 में रिलीज हुई सलमान खान की फिल्म रेज 3 ने बॉक्स ऑफिस पर 166 करोड रुपे कमाई थे। वहीं IMDb पर फिल्म को 1.9 रेटिंग ही मिल पाई थी। सलमान खान की फिल्म भारत साल 2019 में रिलीज हुई थी और फिल्म ने 197 कर इसके बाद IMDB पर इसे 4.9 रेटिंग मिली थी। इन्जॉय करें ना कि पाइरेटेड फिल्म देखें। इसी प्रगार की तमाम जानकारियों के लिए हमार साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।